Hello students, this is Rajeev and you are learning on AIMS Academy. तो अब हम करने जा रहे हैं अपनी एक्सरसाइज पॉइंट टू। जिन बच्चों ने पॉइंट टू का इंट्रोडक्शन मतलब कि बीपीटी या थेल्स थ्योरम नहीं देखी है, इस आई बटन पे क्लिक करके वो सबसे पहले थेल्स थ्योरम देखें, अदरवाइज ये वाले क्वेश्चंस आपको समझ में आने वाले नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं पहले। In figure this one and two, DE is parallel to BC, find EC in one and AD in two। ठीक है, तो ये फिगर्स आपके सामने बनी हुई हैं। ये देखिए दोनों ही फिगर्स में डीई जो है वो बीसी के क्या है, पैरेलल है, यहां पर भी और यहां पर भी। ठीक है, तो बस कुछ नहीं करना हमें, गिवन आपको दिया हुआ है, टू प्रूव मैंने आपको फर्स्ट और सेकंड, ये फर्स्ट फर्स्ट फिगर है, ये सेकंड फिगर है। ठीक है, तो प्रूफ देख लेते हैं पहले इसका। पहले हम ले लेते हैं A B C first part. Since आप लिखोगे DE is parallel to BC, ठीक है, दोनों क्या हैं, पैरेलल हैं, तो by BPT theorem, by BPT theorem या फिर थेल्स थ्योरम क्या हो जाएगा, AD over DB is equals to AE over EC। सीधी सी बात है, जिन्होंने बच्चों ने देखा हुआ है या जानते हैं थेल्स थ्योरम क्या होती है, उनको पता है कि AD over DB will be equals to AE over EC। ठीक है, तो AD की वैल्यू आपको देखो दी हुई है 1.5 और DB की वैल्यू भी आपको दी हुई है कितनी, 3। AE की वैल्यू कितनी है 1 और EC as it is. ठीक है, तो अब देखो इससे आप कैंसिल आउट करेंगे तो 2 आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो EC की वैल्यू क्या आ जाएगी, 2 सेंटीमीटर। समझ में आ गई बात। चलिए देखते हैं अपना सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में भी वही है, since DE is parallel to what, BC, तो बाय बीपीटी थ्योरम क्या हो जाएगा, AD over DB will be equals to AE over EC। ठीक है, अब देखो इस बार AD की वैल्यू हमें नहीं दी हुई है तो उसको ऐसे ही छोड़ दो, लेकिन DB की वैल्यू तो दी हुई है 7.2, वो पुट कर लो। AE की वैल्यू 1.8, EC की वैल्यू सेवन ओवर और सॉरी फाइव ओवर फोर। ठीक है, अब क्या कीजिए, इसको उधर लेकर जाइए तो AD की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1.8 point eight into seven point two, over 5.4. Now you can see that this is completely divisible by this by 3 times, है ना, इन 3 टाइम्स। और ये कितना हो जाएगा, 3 टू ज़ा 6 एंड 3 थ्री थ्री फोर ज़ा 12, 3 टू ज़ा 6 एंड 3 फोर ज़ा 12। तो यहां से आपको एडी की वैल्यू मिल जाएगी कितनी, 2.4 सेंटीमीटर। I hope के समझ में आ गया होगा। ये नोट कीजिए। आइए देखते हैं अपना question number 2, note it down. आइए देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 2, रीड कीजिए। E and F are points on the sides PQ and PR respectively of a triangle PQR. For each of the following cases, state whether EF is parallel to QR. और आपको ये 3 पॉइंट्स दिए हुए हैं, आपको बताना है कि भाई EF जो है वो QR के पैरेलल है या नहीं है। हर एक पार्ट में आपको ये PQR ही ट्रायंगल दिया हुआ है और EF जो है वो QR के पैरेलल है, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट पार्ट ये रहा। फर्स्ट पार्ट के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो उन्होंने हमें PE दिया हुआ है। PE कितना दिया हुआ है, 3.9 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर क्या दिया हुआ भाई, EQ दिया हुआ है। EQ, EQ कितना है, 3, एंड PF दिया हुआ है, PF 3.6 सेंटीमीटर और FR भी, चारों वैल्यूज दी हुई हैं आपको। वो आपसे ये पूछ रहे हैं कि अगर आपको चारों वैल्यूज दी हुई हैं तो क्या EF जो है वो पैरेलल है QR के या नहीं है, ये हमें बताना है। तो देखिए अगर इन दोनों का रेशियो इक्वल आ गया तो बाय बीपीटी थ्योरम क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएंगी, और अगर नहीं आया तो नहीं होगा, सिंपल सा है, ठीक है। आ, तो हम निकालते हैं PE over EQ is equals to, ऐसे इक्वल नहीं रखेंगे, ठीक है, पहले हम निकाल के देखेंगे, अलग अलग निकालेंगे। PE over EQ, PE कितना है 3.9 और ये कितना है 3, ठीक है भाई, ये 3.9 ये 3। तो अगर आप कैंसिल आउट करेंगे you will get 3 one ज़ा 3 एंड 3 थ्री ज़ा 9, ठीक है। तो ये आ गया। इसके बाद PF over FR, PF की वैल्यू कितनी है 3.6 और ये कितना है 2.4, ठीक है। देखिए पॉइंट से पॉइंट तो कैंसिल आउट हो जाएगा। देखते हैं क्या होता है भाई, both are divisible by what, 4, तो 4 नाइन ज़ा एंड 4 सेवन ज़ा, 7 एट ज़ा, ठीक है। तो ऑब्वियसली अब आप देख सकते हैं, आ, इसको करना पड़ेगा भाई डिवाइड। तो अगर आप करें तो नाइन एट वन ज़ा एट, फिर रहेगा एट, एट वन ज़ा एट। तो इसका मतलब देखो इसको सॉल्व कर रहा हूँ 1.3 आ रहा है, इसको सॉल्व कर रहा हूँ 1.1 आ रहा है, 1.1 समथिंग आएगा। इसका मतलब ये है कि PE over EQ is not equals to PF over FR। कभी भी हम इक्वल लेके सॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि हमें क्या पता इक्वल है या नहीं है। आपने तो पहले ही लिख दिया कि इक्वल है, फिर तो वहीं गलत हो गया आप। तो hence क्या हो गया, E F is not, is not parallel, parallel to what, Q R. ठीक है भाई, ये हो गया, ये नोट कीजिए। आइए देखते हैं इसका second part, note it down. आइए देखते हैं अपना सेकंड पार्ट, रीड कीजिए, सारी वैल्यूज मैंने लिखी हुई हैं, दोबारा से वही करना है। ठीक है, तो पीई कितना दिया हुआ है 4, EQ कितना दिया हुआ है 4.5। ठीक है, अगर आप इसको हटाएं और जीरो लगा लें तो देखिए, आ, 5 से अगर आप डिवाइड करें तो 5 एट एंड 5 नाइन आ रहा है। ठीक है, उधर देखें तो एट ओवर नाइन वहां भी आ रहा है, इसका मतलब ये दोनों क्या हैं, इक्वल हैं। ठीक है, तो इक्वल है, इसका मतलब ये दोनों क्या हैं, आप यहां पे लिखना पड़ेगा by converse of BPT theorem, by converse of BPT theorem ये दोनों क्या हो गए, पैरेलल। अरे ठीक है भाई, ये नोट कीजिए, थर्ड वाला आप खुद करोगे। आइए देखते हैं अपना question number 3, note it down. आइए करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 3, रीड कीजिए। If L M is parallel to C B and L N parallel to C D, prove that A M over A B is equals to A N over A D. बहुत आसान सा क्वेश्चन है, देखिए करना क्या है आपको, जो दिया हुआ वो मैंने आपको बता ही दिया है। ये जो एल एम है, एल एम वो क्या है, पैरेलल है सी बी के। ठीक है, तो अगर आप ट्रायंगल ए बी सी देखें, भाई जरूरी थोड़ी ना हमेशा आपको ट्रायंगल ऐसा ही मिले, इसको पकड़ के ऐसे घुमा भी तो सकते हैं, समझ रहे हो। तो ये यहां पर भी हमारी बीपीटी थ्योरम लग सकती है। ठीक है, तो अब आप यहां से क्या करेंगे, A M over M B is equals to A L over L C लिख सकते हो, नहीं लिख सकते हो, बाय बीपीटी थ्योरम। इसी तरीके से ए डी सी वाले ट्रायंगल में भी लिखोगे आप, A N over N D is equals to A L over L C, ये भी इनके इक्वल, ये भी इनके इक्वल, तो आपस में ये दोनों क्या आ जाएंगे, इक्वल। देखो कैसे, इन ट्रायंगल कौन सा वाला, ए बी सी, नजर आ रहा है भाई, क्या है, एल एम जो है that is parallel to C B दिया हुआ है, तो by BPT theorem, by BPT theorem, BPT theorem क्या कहती है भाई कि अगर पैरेलल हैं तो ए एम ओवर एम बी किसके इक्वल आ जाएगा, A L over L C के इक्वल आ जाएगा भाई, A L over L C. ये रही हमारी first equation. Similarly, similarly in triangle कौन सा वाला, ए बी सी क्या है, एल एन जो है, एल एन वो है पैरेलल किसके, सी डी के।
बी आएगा ए बी सी।
कहाँ ए बी सी, ये अरे ए डी, देखो बच्चे बैठने का फायदा होता है, बच्चे बता भी देते हैं, ठीक है।
नीचे नीचे नीचे। हाँ ए बी।
तो ए डी सी, ठीक है। अब देखो एन एल जो है वो डी सी के पैरेलल, ये तो दिए हुआ है, तो होगा क्या, क्या मैं A N over N D, A N over N D किसके इक्वल होता है भाई, A L over L C, ठीक है। अब एक बात बताइए, सही से देखो, यहां भी A L over L C, यहां भी A L over L C, तो जब ये दोनों इक्वल है तो ये दोनों इक्वल होंगे या नहीं होंगे? तो from first and second equation, चाहो तो यह लिख दो, ये लिख दो, या फिर आप ये भी लिख सकते हो कि equating first and second equation, ठीक है। टंग ट्विस्टर बहुत ज्यादा होता है भाई कॉन्टिन्यूसली बोलने से। खैर, तो ये दोनों क्या आ गए, इक्वल, तो A M over M B equal आ गया किसके, A N over N T के, ठीक है। तो अब हम ये देखते हैं हमें क्या प्रूव करना था, हमें यही प्रूव करना था, ये लो जी यही तो प्रूव करना था, हो गया प्रूफ, हैंस प्रूव्ड। ये नोट कीजिए। आइए देखते हैं अपना question number 4, note it down. तो आइए देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 4, रीड कीजिए। In figure 6.19 DE is parallel to AC and DF parallel to AE. Prove that BF over FE is equals to BE over EC. ठीक है, तो अब आप समझिए क्या दिया हुआ उन्होंने, उन्होंने हमें दिया हुआ है DE parallel to AC, ये इसके पैरेलल दी हुई है, समझ में आ गई बात। और जो DF है, DF ये पैरेलल है आपकी AE के। ऐसा मैंने क्यों अलग-अलग कलर्स इसलिए बना दिया ताकि आपको पहचानने में कंफ्यूजन ना हो कि कौन सी लाइन किसके पैरेलल है, ठीक है। अब देखिए इधर, तो मैं क्या करूंगा, उन्होंने क्या बोला है, उन्होंने ये बोला है कि BF over EF is parallel to BE over EC, ये आपको प्रूव करना है, ठीक है। तो देखो मैं कौन सा ले रहा हूं, इन ट्रायंगल कौन सा वाला, ए बी सी, नजर आ रहा है क्या आपको, ए बी सी। अगर आप बड़े वाले ट्रायंगल में देखें तो ये ग्रीन वाली लाइन ग्रीन के पैरेलल है, है ना। <clears throat> क्या दिया हो भाई, DE is parallel to AC. तो by BPT theorem, by BPT थ्योरम, ठीक है। क्या होगा, DE sorry BD over, क्या कर रहा हूं मैं, DE over EC is equals to BD over DA, ठीक है। मैंने क्या लिखा, BE over EC, भाई अगर मैं रेड वाली लाइन हटा दूं तो ये वाली इसके पैरेलल है, तो BE over EC किसके इक्वल होगा, BD over DA के इक्वल होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा। चलो जी, ये रही हमारी फर्स्ट इक्वेशन। हाँ जी, ये D लिख दिया मैंने, BE है भाई, ठीक है। अब देखो सिमिलरली, सिमिलरली इन ट्रायंगल, अब मैं कौन सा ट्रायंगल ले रहा हूं देखो जरा, A B E, A B E, ये रेड वाली, तो यहां पर क्या है, यहां पर जो डी एफ है वो पैरेलल है ए ई के, ठीक है। Again by BPT theorem, BPT theorem, ठीक है। यहां पर क्या आ जाएगा भाई, BF over FE is equals to what, BD over DA. देख भी सकते हैं आप, BF over FE किसके इक्वल है, BD over DA के, ठीक है। तो ये रही हमारी सेकंड इक्वेशन। भाई ये भी BD over DA के इक्वल और ये भी BD over DA के इक्वल, यहां से भी देख सकते हो भाई BE over EC किसके इक्वल है, BD over DA के इक्वल, और BF over EF भी किसके इक्वल है, इन्हीं दोनों के इक्वल। तो अब मैं क्या कर रहा हूं, equating first and second equation, या from first and second equation क्या हो जाएगा, ये दोनों आपस में आ जाएंगे equal, BE over EC equals to BF over FE, FE, hence proved. ठीक है भाई, यही करना था प्रूफ। हाँ जी, अच्छा देखो इधर क्या हुआ है, मैंने इसको आगे लिख दिया है, इसको पीछे लिख दिया, उससे फर्क नहीं पड़ता, आप चाहो तो इसको घुमा के लिख लो, ठीक है। तो ये नोट कीजिए। आइए देखते हैं अपना question number 5, note it down. तो देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 5, लिखा हुआ है in figure 6.20 DE is parallel to OQ and DF parallel to OR, show that EF is parallel to QR, ठीक है। तो जरा देखते हैं क्या दिया उन्होंने, उन्होंने दिया हो भाई ये जो DE line है ना, DE that is parallel to OQ, ठीक है। इसके बाद उन्होंने दिया हुआ ये जो DF line है, DF, ये वाली लाइन पैरेलल है किसके, OR के।
मल्टी कलर का ये फायदा है, आपको पहचान में आ जाएगा, ठीक है। और हमें क्या करना है, देखो ये रेड कलर से शो कर रहा हूं, खतरनाक चीज, ये हमें शो करना है कि ये वाली लाइन इसके पैरेलल है। समझ में आ गई बात। अब देखो इधर एक बात बताइए, अगर मैं इस ट्रायंगल को ले लूं POQ को, तो ये वाली साइड ओवर ये वाली side is equal to this over this होगा या नहीं होगा? इसी तरीके से POR को मैं लूंगा तो ये वाली साइड ओवर ये वाली साइड भी इसी के इक्वल होगी। तो from first and second equation ये वाली साइड इसके इक्वल आ जाएगा। तो by converse of BPT theorem हम क्या बोल सकते हैं कि ये जो EF है वो पैरेलल है QR के, ठीक है। मैं पहले देख लूं आपकी फिगर तो नहीं कट रही भाई, नहीं कट रही भाई, बिल्कुल सही है, आप शांत रहो, रिकॉर्डिंग हो रही है। तो देखो इन ट्रायंगल POQ, ये वाला ट्रायंगल POQ, ठीक है, क्या होगा, ED is parallel to QO, ठीक है। तो by BPT theorem, by BPT theorem, ठीक है, बीपीटी थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या होगा भाई, AE नहीं, PE over EQ is equals to AD over DO, ठीक है, ये हो गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन। सिमिलरली, हाँ जी बोलो, कुछ गलत कर दिया मैंने?
पी डी होगा।
PD कहां पर, यहां पर, अच्छा P है, ओके PD, ठीक है। तो सिमिलरली क्या होगा इन ट्रायंगल कौन सा वाला, POR। अब मैं ले रहा हूं POR, देखो ये वाली साइड इसके पैरेलल है या नहीं है, बिल्कुल है भाई, तो DF is parallel to OR दिए हुआ आपको। अब देखो इधर जरा, मैं बोल रहा हूं कि PF over FR किसके इक्वल है, PD over DO के इक्वल है, ठीक है। ये रही हमारी सेकंड इक्वेशन। अब देखो ये भी PD over DO के इक्वल, ये भी PD over DO के इक्वल, तो from first and second equation क्या आ गया भाई, ये दोनों आपस में इक्वल आ गए या नहीं आ गए? तो बस जैसे ही ये इक्वल आए, हमने क्या किया भाई, हमने लिख दिया जी बाय कन्वर्स, लिख देना भाई by converse of BPT theorem. BPT theorem से क्या हो जाएगा, देखो इधर PE ओवर EQ किसके इक्वल आ रहा है, PF over FR के। इसका मतलब ये जो रेड लाइन दिख रही है वो दोनों क्या आ गए, पैरेलल।
समझ में आ गया भाई? ये नोट करो, देखते हैं अपना question number 6, note it down. तो देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 6, रीड कीजिए, और ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, फिफ्थ भी और सिक्स्थ भी, दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रीड कीजिए। A comma B and C are points on OP comma OQ and OR respectively such that AB parallel to Q PR PQ and AC parallel to PR show that BC is parallel to QR. तो जरा देखिए, हमें दिया हुआ है कि जो AB है ना वो पैरेलल है किसके, PQ के। ठीक है भाई, ये कुछ ज्यादा खराब बन गई है, पापा तक हंस रहे हैं देखो इस बात पे। और देखो AC जो है, AC जो है वो बेटा पैरेलल है PR के। ठीक है भाई, और हमें शो क्या करना है, हमें शो ये करना है कि जो BC है ना that is parallel to what, QR। समझ में आ गई बात? तो देखो इधर अब हम क्या करेंगे भाई, एक बात बताओ, इन ट्रायंगल कौन सा वाला, POQ, क्या आपको POQ नजर आ रहा है? बिल्कुल नजर आ रहा है। AB and AB parallel है बेटा किसके, PQ के। तो by BPT theorem, by BPT theorem क्या हो जाएगा, OA, OA over AP किसके इक्वल होगा भाई, OB over BQ के होगा या नहीं होगा? ये फर्स्ट इक्वेशन। देखो क्या किया मैंने, ध्यान से देखो, POQ triangle देखो, तो ये वाली लाइन इसके पैरेलल है, तो AO over AP equal होगा OB over BQ के या नहीं होगा? बिल्कुल होगा भाई BPT theorem. Similarly, similarly in triangle कौन सा वाला, POR, अगर आप POR देखें तो AC जो है वो पैरेलल है किसके, PR के। तो जब ये दोनों पैरेलल हो गए तो इसका क्या मतलब है कि यहां पर क्या होगा, A O A over AP equal होगा किसके, OC over CR के। ठीक है, ये सेकंड इक्वेशन भाई, ये भी इसके इक्वल और ये भी इसके इक्वल, जब ये दोनों इक्वल हैं तो ये दोनों इक्वल होंगे या नहीं होंगे? तो from first and second equation, दोनों इक्वेशन से क्या होगा, OB over BQ equal आ जाएगा किसके, OC over CR के। अब आप सही से देखो, OB over BQ is equals to OC over CR। तो by converse of BPT theorem, by converse of BPT theorem क्या हो जाएगा, BC parallel to QR, hence proved. तो ये कीजिए। आइए देखते हैं अपना question number 7, note it down. तो आइए देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 7, रीड कीजिए। यूजिंग थ्योरम 6.1, इसका मतलब आपको बीपीटी थ्योरम यूज करनी है, ठीक है। आपके क्वेश्चन में अगर आता है आपके एग्जाम में तो बीपीटी थ्योरम लिख कर आएगा, या थेल थ्योरम, या फिर बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम, या फिर बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम, जो भी लिख कर आएगा, ठीक है। तो समझ जाना। Prove that a line drawn through the mid point of one side of a triangle parallel to another side bisects the third side. देखो आपने ये नाइन्थ क्लास में वैसे किया था, क्या करना है आप देखो जरा ध्यान समझो। डी जो है बेटा वो मैंने डायग्राम बनाया है, मान लीजिए कि ए बी एक लाइन है, वहां जो डी है वो क्या है, मिड पॉइंट है ए बी का, ठीक है। अगर डी मिड पॉइंट है ए बी का तो होगा क्या, A D is equals to B D, ये रहा। और उन्होंने क्या बोला, डी ई जो है वो पैरेलल है किसके, डी सी के। थोड़ा सा लिख दें in triangle A B C D is the mid point of, वो थोड़ा सा डिटेल में आप लिख देना, ठीक है। और उन्होंने क्या बोला है कि जो डीई है वो पैरेलल है बीसी के, आपको ये शो करना है कि ये जो ई पॉइंट है ना, that is mid point of what, A E, A C, ठीक है। तो, अ, देखो इधर, सिंस, सिंस क्या है, D is the mid point of A B. अगर डी मिड पॉइंट है ए बी का तो बेटा इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि A D O, A D is equals to B D, ठीक है। अब ये मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर जाकर क्या हो जाएगा, डिवाइड। यहां से आपको आंसर मिलेगा ए डी ओवर बी डी या डी बी जो भी लिखना चाहें, कितना, 1। ये रही हमारी फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, हमें ये पता है सिंस, थोड़ा सा लिख दो, इन ट्रायंगल कौन सा वाला, ए बी सी, क्या हो जाएगा, डी ई जो है वो पैरेलल है किसके, बी सी के। तो by BPT theorem, by BPT theorem, देखो अगर डीई क्या है, पैरेलल है बीसी के, तो एडी ओवर डीबी किसके इक्वल आएगा, एई ओवर एसी के इक्वल आएगा या नहीं आएगा। तो यहां से आपको मिला क्या कि एडी ओवर डीबी किसके इक्वल आ गया, एई ओवर ईसी के। Is that clear? अच्छा एक बात हो, एडी ओवर डीबी किसके इक्वल है, 1 के इक्वल है। तो क्या मैं यहां पर 1 पुट कर सकता हूं? बिल्कुल पुट कर सकते हो, बस आगे लिखना मत भूलना क्या कि AD over DB is equals to 1, ठीक है। तो इसको इससे इधर जाकर मल्टीप्लाई कर दो, तो ईसी की वैल्यू कितनी आ गई, एई। बस हो गया काम।
भाई एक बात बताओ, AE over EC कब आएगा? जब E क्या होगा? मिड पॉइंट होगा। तो hence E is the mid point of AC। हो गया काम, ठीक है, ये नोट कीजिए। आइए देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 8, नोट इट डाउन। तो आइए देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 8, रीड कीजिए। यूजिंग थ्योरम 6.2, मतलब कि कन्वर्स ऑफ बीपीटी थ्योरम है ना। Prove that the line joining the mid points of any two sides of a triangle is parallel to the third side. कहने का मतलब वो ये कह रहे हैं कि किसी भी दो ट्राइंगल के, मतलब किसी भी ट्राइंगल के अगर दो मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर दिया जाए तो वो क्या होंगी? पैरेलल होंगी बीसी के। ये हमें शो करना है, ठीक है। तो अब देखो, हम, मैंने लिख दिया in triangle A B C D and E are the mid points of this. भाई डी और ई क्या है? ए बी और ए सी के मिड पॉइंट हैं, और या फिर आप ये कह दो A D over D B is equal to A E over E C, है ना। हमें शो क्या करना है? D is parallel to B C. अब देखो जरा, अच्छा एक बात बताइए, इन ट्रायंगल ए बी सी, ठीक है, हमें ये पता है कि A E, A D over D B, A D is equals to D B, ठीक है। तो ये इधर लेकर आओ, तो ए डी ओवर डी बी कितना आ जाएगा? 1, फर्स्ट इक्वेशन। इसी तरीके से आप उधर देखिए, ए ई जो है वो किसके इक्वल है? ई सी के। ये भी इधर लेकर आइए, तो ए ई ओवर ई सी किसके इक्वल है? 1। ये रहा आपका सेकंड इक्वेशन। तो देखो इसकी वैल्यू भी 1 और इसकी वैल्यू भी 1, तो बाय या from first and second equation ये दोनों रेशियोज क्या आ गए? इक्वल। इसका क्या मतलब है? ए डी ओवर डी बी किसके इक्वल आ गया? ए ई ओवर ई सी के। इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो, अच्छा एक बताओ, अगर रेशियोज इक्वल हो तो साइड्स क्या हो जाती हैं? पैरेलल। तो by converse of BPT theorem, converse of BPT theorem का क्या मतलब है कि डीई जो है वो पैरेलल आ जाएगी किसके? बीसी के। Is that clear? Please note it down.
तो आइए देखते हैं question number 9, which is one of the most important question of this exercise. Read कीजिए, ABCD is a trapezium in which AB is parallel to DC and its diagonals intersect each other at a point, at the point of O, at the point O, show that AO over BO is equals to C over DO. तो देखिए गिवन क्या है आपको, ये दोनों लाइंस हैं पैरेलल। शो क्या करना है, AO over BO is equals to C. ऐसा करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, आपको करनी पड़ेगी बेटा थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन। इसको ज्वाइन कर दीजिए और इसको भी ज्वाइन कर लीजिए और बीच में लाइन ड्रॉ कीजिए परपेंडिकुलर, लेट से, uh, ई, ठीक है। तो, uh, थोड़ी सी यहां पे कंस्ट्रक्शन लिख देना, कोशिश करना कंस्ट्रक्शन लिखा करो। क्या किया आपने, आपने ज्वाइन किया है एक तो AC and BC, ठीक है भाई, BD, कॉमा आपने ड्रॉ किया है EO, ठीक है, parallel to what, AB which is parallel to DC। देखो क्या किया मैंने, एक तो AC और DB को ज्वाइन किया है BD को, और EO मैंने एक लाइन ड्रॉ की है which is parallel to AB as well as DC, which, which intersects AB and AC at O, ठीक है, इस तरीके से लिख दिया। अब आप देखिए प्रूफ, प्रूफ में क्या करना होगा भाई, मुझे क्या प्रूफ करना है, AO over BO। देखो मैं क्या कर रहा हूं, मैं ट्राइंगल ले रहा हूं ADC, जरा ध्यान से देखना, इन ट्राइंगल कौन सा, ADC, यहां पर क्या है, EO जो है वो पैरेलल है DC के, EO जो है वो पैरेलल है DC के, तो यहां पे क्या लग सकती है, by BPT theorem, BPT theorem, ठीक है। BPT theorem भाई क्या कहती है कि AE over ED is equals to what, AO over OC। भाई क्या कहती है कि अगर दो लाइंस पैरेलल है तो AE over ED किसके इक्वल होगा, AO over OC के, ठीक है। तो ये तो रही जी हमारी फर्स्ट इक्वेशन। अब देखो second, similarly, similarly in triangle कौन सा वाला, ए इन ट्राइंगल डी, क्या लिखा था मैंने, मैंने यहां पे क्या लिया है, ए डी सी। अब मैं क्या लूंगा, डी ए बी। ठीक है भाई, अब देखो यहां पर क्या है, यहां पर भी ई ओ जो है that is parallel to A B. देखो इधर मैंने कौन सा ट्रायंगल लिया है, मैंने लिया है डी ए बी, जहां पर ई ओ जो है that is parallel to what, A B. समझ में आ गई? तो by B P T theorem, by B P T theorem क्या हो जाएगा भाई, ऑब्वियसली इसके रेशियोज क्या आ जाएंगे, इक्वल। तो ए ई ओवर ई डी किसके इक्वल आ जाएगा, B O over D O. अब क्या ऐसे लिख सकते हैं उल्टा, भाई ऐसे तो पढ़ा था डी ई ओवर ई लिख सकते हो भाई, उल्टा भी लिख सकते हो। तो ये रही हमारी सेकंड इक्वेशन। तो अब जरा देखो यहां पर भी ए ई ओवर डी ई किसके equal, A O over C O के, और यहां पर कितना आ जाएगा, A E over E D B O over D O. इसका मतलब ये है कि from first and second equation, भाई देखो ये भी ए, ए ओ ओवर सी ओ के equal, A D over D O किसके इक्वल है, E D, A O over C O के, और यहां पर भी ए ई ओवर ई डी ही है, लेकिन वो किसके इक्वल है, B O over D O. तो अगर मैं इन दोनों को इक्वेट करूं तो यहां से आपको मिलेगा ए ओ ओवर सी ओ किसके इक्वल मिलेगा, बी ओ ओवर डी ओ। लेकिन अब हमें तो चाहिए भाई बी ओ नीचे और सी ओ ऊपर, तो भाई क्या करो, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो ना भाई, क्यों घबरा रहे हो, इसको नीचे लेकर आ जाओ और इसको लेकर चले जाओ ऊपर, तो सी ओ ओवर डी ओ, हैंस सिद्ध, सिद्ध कर दिया आपने। ठीक है, तो ये कीजिए। आइए देखते हैं अपना last question of this exercise, note it down. तो आइए बात करते हैं अपने QUESTION NO. 10 की, which is the last question of this exercise. तो खुश हो जाइए भाई, रीड कीजिए। The diagonals of a quadrilateral ABCD intersect each other at the point O such that AO over BO is equals to CO over DO. Show that, show that ABCD is a trapezium. ठीक है, तो इसका मतलब जो आपको प्रीवियस, प्रीवियस क्वेश्चन में दिया हुआ था वो यहां पर प्रूव करना है, और जो वहां प्रूव करना था वो इस बार दिया हुआ है। तो देखिए इधर हमने क्या किया था भाई, अगर आपको याद हो, देखो इधर अगर ए ओ ओवर सी ओ हो तो कुछ बात बन सकती है, है ना, लेकिन वो क्या कह रहे हैं भाई, ए ओ ओवर बी ओ, तो मजा नहीं आ रहा। मैं क्या कर रहा हूं, इसको दोबारा से बैक पोजीशन में लेकर आ रहा हूं।
ठीक है भाई, अब मैंने देखो क्या किया, कंस्ट्रक्शन की है, EO जो है वो पैरेलल ड्रॉ करी है DC की। एक काम तो मैं कर ही सकता हूं, मैं दोनों के पैरेलल तो ले नहीं रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं, EO को पैरेलल लिया सिर्फ एक लाइन के अंदर, that is DC। ठीक है, तो अगर मैं कहूं कि इन ट्रायंगल कौन सा वाला, ADC क्या है, EO is parallel to DC, तो by BPT theorem, by BPT theorem क्या लिख सकता हूं मैं, AE over ED which is parallel to what, AO over CO। कोई दिक्कत थोड़ी ना भाई, AE over ED is equals to AE over CO। लेकिन ऐसा करने के बाद AO over CO किसके इक्वल है, ये फर्स्ट इक्वेशन और ये सेकंड इक्वेशन। तो from first and second equation क्या हुआ भाई, AO over CO किसके इक्वल है, BO over DO के इक्वल। तो ये इसके इक्वल है, तो आपस में ये दोनों भी क्या होंगे, इक्वल हो जाएंगे। ठीक है भाई, अब जरा देखो समझो, इन ट्रायंगल कौन सा वाला, A या फिर D A B। अब समझो वो क्या कह रहे हैं, A E over D C किसके इक्वल है, B O over D O। तो अगर आप ट्रायंगल डी ए बी देख पा रहे हैं तो इस ट्रायंगल में अगर इनके रेशियोज इक्वल होंगे तो क्या होगा, by converse of BPT theorem क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ए ई जो है वो बेटा पैरेलल आ जाएगी ए बी के भी। तो अगर मैं इससे कंपेयर करूं ये फर्स्ट इक्वेशन, हैंस देखो क्या हुआ, ए ई जो, एक्सक्यूज मी, ए, ई ओ जो है वो डी सी के तो पैरेलल था ही, और ई ओ किसके पैरेलल आ गया, ए बी के भी। तो इसका क्या मतलब है कि ए बी हैंस ए बी जो है वो पैरेलल आ गया किसके, डी सी के। अगर पेयर ऑफ ऑपोजिट साइड्स क्या हो, pair of one opposite side parallel हो जाए तो क्या होता है, देयरफॉर क्या हो जाएगा, A B C D is a trapezium. भाई ऐसा सिर्फ ट्रेपीजियम में होता है कि पेयर ऑफ ऑपोजिट साइड्स क्या होती हैं, पैरेलल। भाई हैंड राइटिंग मेरी बहुत ज़्यादा अच्छी है तो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ किया करो। तो इसी के साथ हमारा जो एक्सरसाइज है, हमारी जो एक्सरसाइज है 6.2 वो भी कंप्लीट होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो होगा इंट्रोडक्शन ऑफ एक्सरसाइज 6.3 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल्स देखेंगे और इंट्रोडक्शन भी करेंगे। बाकी अगर आपको ये समझ में आया, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब करो, ताकि जैसे ही मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए। और बेल आइकन को ज़रूर ऑन रखना ताकि आपके पास रेगुलर नोटिफिकेशंस आती रहे। बाकी अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Till then take care, keep studying, bye bye.